Everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, प्रस्तुत है आज की ब्रेकिंग न्यूज़। ओपीएस पीएम की आर्थिक सलाहकार परिषद के अध्यक्ष देवराय बोले, पुरानी पेंशन से राज्य 2030 तक हो सकते हैं दिवालिया। स्कूल हैं, बच्चे हैं, शिक्षक हैं, मगर भवन बनाने का बजट नहीं। एक ही कमरे में कक्षा एक से पाँच तक की क्लास। हक के लिए फिर आंदोलन करेंगे शिक्षा मित्र। पुरानी पेंशन बहाली की मांग को लेकर गरजे कर्मचारी। शिक्षक की घर में घुसकर हत्या। जवाहर नवोदय विद्यालय में ऑनलाइन आवेदन की तिथि बढ़ी, कक्षा छः में प्रवेश हेतु इस तिथि तक कर सकेंगे आवेदन। CTET महिला सॉल्वर गैंग एक दिन पहले ही बनाया था व्हाट्सएप ग्रुप। आइए देखते हैं दोस्तों खबरें विस्तार से। जी हाँ दोस्तों, आप देख पा रहे हैं खबरें विस्तार से KINSMAN eHUB यूट्यूब चैनल पर। देवरिया सर्व शिक्षा अभियान के तहत उत्तर प्रदेश सरकार प्राथमिक विद्यालयों के शिक्षा स्तर बेहतर होने के दावे करती है। इसके लिए कई स्कूलों में स्मार्ट क्लासेस की शुरुआत भी की गई है। इसे लेकर जनपद के जनप्रतिनिधि व अधिकारी तमाम परिषदीय सरकारी विद्यालयों को गोद लेकर उसका कायाकल्प करने में जुटे हैं। मगर देवरिया जिले में इस दावे की फोल पोल खोलती इस तस्वीर को देखकर आप समझ सकते हैं कि जिला बेसिक शिक्षा विभाग इन नौनिहालों के भविष्य के साथ कैसे खिलवाड़ कर रही है। हम बात कर रहे हैं जिले के रामपुर कारखाना विकासखंड के प्राथमिक विद्यालय आमघाट की, जहां डेढ़ साल पहले विद्यालय भवन जर्जर होने के चलते ध्वस्त कर दिया गया था, मगर भवन अब तक नहीं बना बन सका है। यहां इमारत के एक अतिरिक्त कमरे में पूरी पाठशाला चलाई जाती है, जो व्यवहारिक तौर पर मुमकिन नहीं है। कक्षा एक से पाँच तक के पैंसठ बच्चे स्कूल परिसर में खुले आसमान के नीचे जमीन पर बैठकर पढ़ते हैं। गर्मी हो या कड़ाके की ठंड, यहीं पढ़ना है। ऐसे में जब बरसात होती है तो इन्हें एक ही कमरे में पढ़ाया जाता है। जब आज तक की टीम स्कूल पहुंची तो देखा कि हेडमास्टर कक्षा चार व पाँच को एक साथ बिठाकर पढ़ा रहे हैं, वहीं शिक्षा मित्र कक्षा एक दो को एक साथ बिठाकर पढ़ा रहे हैं और कक्षा तीन के बच्चे बिना अध्यापक के अलग बैठे हैं, क्योंकि सहायक अध्यापक सरकारी काम से बीआरसी के लिए निकले हैं। विद्यालय का जो अतिरिक्त भवन है उसे फिलहाल स्टोर के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। यहाँ के मासूम बच्चों का कहना है कि एक से पाँच तक के बच्चे एक कमरे में नहीं बैठ पाते, इसलिए वह बाहर पढ़ते हैं। कभी स्कूल के बाहर गर्मी व तेज धूप होती है तो स्कूल के पीछे पेड़ के नीचे बैठकर पढ़ते हैं। इस संबंध में स्कूल के हेडमास्टर सुनील कुमार पांडे ने बताया कि एक कमरे में पांच कक्षाओं का संचालन व्यवहारिक रूप से काफ़ी दिक्कतें खड़ी करता है। जाड़ा गर्मी बरसात हमेशा समस्या होती है। खंड शिक्षा अधिकारी आते हैं, उनके संज्ञान में है, बजट का अभाव है, इसलिए निर्माण नहीं हो रहा है।
इस पूरे मामले में प्रभारी बेसिक शिक्षा अधिकारी विजय नारायण पाल त्रिपाठी ने बताया कि प्राथमिक विद्यालय में एक ही कमरा है। परियोजना व शासन को बेसिक विभाग से पत्र लिखा गया है। बजट आते ही जल्द भवन का निर्माण करा दिया जाएगा ताकि बच्चों को परेशानी न हो। प्रतापगढ़ शिक्षा मित्रों ने एक बार फिर हक की लड़ाई के लिए संघर्ष करने का फैसला किया है। रविवार को कंपनी बाग में हुई बैठक में शिक्षा मित्र संघ के जिलाध्यक्ष रीना सिंह ने कहा कि हतोत्साहित होने की आवश्यकता नहीं है, संघर्ष के बिना कुछ भी मिलने वाला नहीं है। लखनऊ में बीस फरवरी को होने वाले सम्मेलन में इसकी रणनीति तैयार की जाएगी। पुरानी पेंशन बहाली की मांग को लेकर गरजे कर्मचारी। पट्टी पेंशन बचाओ मंच के प्रयासों से पुरानी पेंशन बहाली का मुद्दा अब किसी एक राज्य तक सीमित न होकर अखिल भारतीय स्तर का विषय बन गया है। सर्वप्रथम उत्तर प्रदेश से प्रारंभ हुआ ओपीएस बहाली आंदोलन विधानसभा चुनाव में राजनीतिक दलों के घोषणा पत्र का मुख्य एजेंडा बन गया है। यह बातें ब्लॉक सभागार में आयोजित पेंशन वंचितों की मीटिंग में अटेवा पदाधिकारियों ने व्यक्त किया। अटेवा मंडल महामंत्री डॉक्टर विनोद त्रिपाठी ने पेंशन वंचितों को संबोधित करते हुए कहा कि पुरानी पेंशन योजना को बहाल करने की मांग दिनों दिन जोर पकड़ रहा है। पार्वती विश्वकर्मा के अनुसार आर्थिक उदारीकरण से प्रेरित होकर वाजपेयी सरकार के कार्यकाल में ओपीएस को खत्म कर जनवरी 2004 से राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली को लागू किया गया था। कार्यक्रम का संचालन डॉक्टर सुशील ने किया। गोंडा शहर के फोरबिसगंज में एक शिक्षक की उसके किराए के घर में घुसकर हत्या कर दी गई। जानकारी पुलिस को शनिवार की देर रात करीब साढ़े नौ बजे हुई। अपर पुलिस अधीक्षक शिवराज प्रजापति ने मौके पर पहुंचकर जांच पड़ताल की। उन्होंने कहा कि मामले की अभी जांच की जा रही है। शहर में सिविल लाइन के लखनऊ हाईवे से सटे फोरबिसगंज में साबिर नाम व्यक्ति के यहाँ शिक्षक कृष्ण कुमार यादव बत्तीस किराए के मकान पर घर लेकर रहते थे। कृष्ण कुमार यादव जनता इंटर कॉलेज इटियाथोक में सहायक अध्यापक पद पर कार्यरत हैं। वह अंबेडकर नगर जिले के हैं। भस्मापुर थाना जलालपुर के रहने वाले हैं। उनका कमरा देर रात तक बंद रहा और खून बह रहा था। रात करीब साढ़े नौ बजे पुलिस पहुंची तो सौ कमरे में पड़ा था। छानबीन में पता चला कि शाम को दो लोग आए थे। करीब आठ बजे आठ बजे गए। दो लोगों में एक लड़की और एक लड़का था। अक्सर इनके यहाँ लोग आते थे। शव मिलने पर पुलिस ने जांच शुरू कर दिया। अपर पुलिस अधीक्षक शिवराज प्रजापति ने घटनास्थल पर जांच की। कहा कि मामला गंभीर है, जांच की जा रही है। डॉग स्क्वाड के साथ फोरेंसिक टीम जुटी। घटनास्थल पर पुलिस ने जांच शुरू कर दिया है। डॉग स्क्वाड के साथ फोरेंसिक टीम पहुंच गई। रात साढ़े दस बजे टीम ने नमूने लिए। डॉग स्क्वाड भी डटी रही। डॉग स्क्वाड कमरे के पीछे तक ही जा सका। इससे भी काफी कुछ सुराग मिलने के संकेत हैं।
बहन रहती थी साथ, लखनऊ जाने से युवक था अकेला। शिक्षक कृष्ण कुमार यादव अपनी बहन के साथ रहता था। उसकी बहन शनिवार को लखनऊ किसी काम से गई थी, इसलिए वह अकेले ही था। अभी उसकी बहन से किसी का संपर्क भी नहीं हो सका। पुलिस जांच में लगी हुई है। वर्जन घटना गंभीर है, हर बिंदु की जांच की जा रही है, अभी कुछ नहीं कह सकते। शिवराज प्रजापति, अपर पुलिस अधीक्षक। दोस्तों, यह है Navodaya Vidyalaya Samiti and autonomous and organisation under ministry of education, department of school education and literacy, government of India. Notification for extension of date online registration for admission to class six session 2023-24 in Jawahar Navodaya Vidyalaya Vidyalaya through selection test is in progress. Last date of submission of online application is extended up to 8th February 2023. Candidates may apply free of cost by visiting the website https navodaya.gov.in और CBSE ITMS dot R C I L dot G O V dot in slash N B S issued by Navodaya Vidyalaya Samiti. Lucknow central teacher eligibility test CTET में पकड़ी गई महिला सालभरों ने एक दिन पहले ही व्हाट्सएप ग्रुप बनाया था। इसमें परीक्षा संबंधी चैट की गई। पुलिस ने इस चैट को साक्ष्य के तौर पर विवेचना में शामिल किया है। जिस तरह से परीक्षा में बारहवीं व स्नातक कर रही युवतियों को बतौर साल शामिल किया गया था, उससे एक बात लगभग स्पष्ट है कि गिरोह का मकसद परीक्षा पास कराने का नहीं था। शहर में शनिवार को अलग अलग तीन परीक्षा केंद्रों से पांच महिला साल गिरफ्तार की गई, जिसमें सीलू, संगीता, रुचि, जूली व एक अन्य शामिल थी। पूछताछ में इन सभी ने बताया कि शिवानी नाम की युवती ने एक एक हजार रुपये परीक्षा में बैठने की डील की थी। पांच में से तीन युवतियां बंथरा स्थित सुल्तान फाउंडेशन परीक्षा केंद्र से पकड़ी गई थी। बंथरा इंस्पेक्टर आशीष मिश्रा ने बताया कि प्रतियोगी परीक्षाओं में जो भी साल भर इसके पहले पकड़े गए उनकी योग्यता तभी अच्छी रही, तभी अभ्यर्थियों की जगह परीक्षा देकर पास करने का ठेका लेता है। इस मामले में जो भी युवतियां पकड़ी गई हैं वो पढ़ने में सामान्य है, यहाँ तक कि स्नातक तक भी वह पढ़ी नहीं है, अधिकतर इंटर कर रही हैं, दो स्नातक कर रही हैं। इसलिए आशंका है कि साल भर बैठाने वाला गिरोह का मकसद कुछ और था। जब गिरोह के सभी सदस्य व सरगना पकड़े जाएंगे तभी मामला साफ हो सकेगा। ओपीएस पीएम की आर्थिक सलाहकार परिषद के अध्यक्ष देवरा बोले, पुरानी पेंशन से राज्य 2030 तक हो सकते हैं दिवालिया। पुरानी पेंशन की व्यवस्था लागू करने वाले राज्य वर्ष 2030 तक दिवालिया हो सकते हैं। प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद ईएसी पीएम के अध्यक्ष डॉक्टर विवेक देबरॉय ने इसे एक खतरनाक रुझान करार दिया है। डॉक्टर देबरॉय ने कहा कि पुरानी पेंशन व्यवस्था से होने वाले दुष्प्रभाव को पता कुछ साल बाद चलेगा। अमर उजाला से एक विशेष इंटरव्यू में उन्होंने कहा, जो राज्य इसे लागू कर रहे हैं वे इसके भयावह आर्थिक परिणाम को नजरअंदाज कर रहे हैं। यह दुर्भाग्यपूर्ण है। हमें नहीं भूलना चाहिए कि नई पेंशन योजना के पीछे क्या राजनीतिक व आर्थिक वजह रही हैं। उन्होंने कहा, अगर हम करदाताओं का दायरा बढ़ाना चाहते हैं तो हमें धीरे धीरे ऐसा सिस्टम लाना चाहिए जहां कोई छूट न मिले।
गहन छानबीन से तोड़ सकते हैं चीनी कंपनियों का रैकेट। डॉक्टर देवराय ने कहा कि चीनी कंपनियों का रैकेट को गहन छानबीन से ही तोड़ा जा सकता है। साथ ही कारोबारी नियमों को सरल बनाए जाने की जरूरत है। लेन देन में पारदर्शिता भी वक्त की जरूरत है। नई कर व्यवस्था अपनाने वाले को मिले प्रोत्साहन। डॉक्टर देवराय ने माना कि नई कर व्यवस्था को अच्छी प्रतिक्रिया नहीं मिली। उन्होंने कहा कि इसे अपनाने वाले को प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए। पुरानी कर व्यवस्था को लोग इसलिए स्वीकार रहे हैं क्योंकि अब भी सारी छूट उसी में दी जा रही है। डॉक्टर देवराय ने कहा, फिलहाल दो अलग अलग प्रणाली हैं, दो अलग प्रणाली हैं, चाहे पर्सनल टैक्स भरने वाले हों या कारपोरेट वाली। बिना छूट वाली प्रणाली को किसी ने भी नहीं अपनाया। ऐसे में छूट विहीन प्रणाली को ज़्यादा से ज़्यादा आकर्षक बनाया जाना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि इस बजट में इसे और भी प्रभावी बनाया जाएगा। तो दोस्तों, ये रहा आज का ब्रेकिंग न्यूज। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी लेकर, तब तक के लिए नमस्कार।